सबस्क्राइब पंजाब मेल यूसी टीवी देखन वाले सारे इदर शकांदा बहुत बाध करीज़ से दोस्तो प्रोग्राम पंजाब चर्चा आज यसी जिन बहुत ज़ादा इंप ने बहुत एह हमियत रख नहीं है दोस्तो आज तो तकरीबन दो साल पहला एक मारी ने साड़े उत्ते अटैक किता सी और ओटैक दिन पर दिन वद्दा जा रहे है लेकिन बड़ी सोचन वाली गल एए है कि जदो कोई दुश्मन साड़े ते अटैक करता है सानू ओधी होर तियारी करनी पहन दी है ते जदो दुश्मन होर मजबूत हो जान दा सानू उस तो जादा त्यार रहना पहनता है कि लेकिन इत्थे कुछ उल्टा हो रहे है जिननी त्यारी साड़ी पहला सी असी उसनू पुला आके एकदम अजाद कुमना शुरू हो गया है और उदा नतीजा एह आ रहे है कि इस वक्त अमरीका अस्ट्रेलिया ब्रिटन वर्गियां महाशक्तियां ने इस बिमारी देगे एक बार फिर खोटने देखने शुरू कर देते हैं जी हां अपां गाल कर रहे हैं उसे महामारी जिदा नाम है करोना करोना जिने के अपने बहुत सारे रूप पर रिवर्तन कीते ने और हुन ओ करोना डेल्टा वायरस दे रूप दे विच आ चुका हुए और डेल्टा प्लस इस वक्त जिड़ा बाकी देशानों पर पर परिशान कर रहे हैं तंग कर रहे हैं सो दोस्तों अगर तुसी अख़बारा ने सुर्कियां देखो टीवी चैनल देखो न्यूज देखो ता अमरीका एक वार फिर संकट देवेच आ चुका है अस्ट्रेलिया देवेच लॉकडाउन है और ब्रिटन देवेच भी बहुत वड़ी मातरा देवेच कीस दुबारा करोना दे पन अपने शुरू हो चुके ने लेकिन जिकर अगल हिंदुस्तान दी करिए ता उदेवेच लुका ने चेरे तो मास्क हटा देते ने सोशल डिस्टेंसिंग बिल्कुल खत्म कर देती है और शायद और इस पुलेखे देवेच मनाली कुलू शिमला जम्मू कुश अपने हेल्थ एक्सपर्ट कि शोरी लान हॉस्पिटल दे डॉक्टर वितुल के गुपता जी नूँ सद्दा देता है ताके एक वार तौनुफेरो अलर्ट करन और जडियां खास दोर दोत्ते दसन वालियां गल्ला ने उनना दे बारे अपा आज दे इस प्रोग्राम अक्सर प्रोग्राम दे वेचे गाल बात कीती और तुसी बहुत महत्तब पूराँ जानकारी दिती लुका ने उस जानकारी दा बहुत लाहावी लिया पर साथे पंजाबी थोड़ी जी फित्रत इस तरहां दिये कि कुद्रत ने बनाए सानु इस तरहां के आपा हर महौल द नुकसान हो सकता है इदे बारे मैं जरूर जाना जावांगा तो अनु तो अनुका मांगा कि दुसी साथे दर्शकान हो इदे बारे दसो बिल्कुल ठीक है जी आपका हूं दो वेवस देख चुके हैं पहली वेवस पूरा लॉकडाउन रहा जिते लोकां दा भी नुक्सान होया माली तौरते भी नुक्सान होया फिर सेकंड वेव ने ता बिल्कुली एक्स्पोज कारता साथे सिस्टम नू जी क्यों सेकंड वेव आई क्योंकि लोग फेर पूल लगे सीगे बी कोवेड एपरोप्रेट बिहेवियर एजड़ा जीदे मास्क हैंड हाईजीन ते सोश सकते हैं पर लोग और चारे उपरा ले पुल चुके हैं मेरा ख्याल एक इनसानी फित्रत है कि जदों साथे ते कोई विपता आंदी है ता असी बड़े चौकस हो जाने है जिमे जिमे विपता काट दी है असी ओमें ओमें ला परवा हो जाने है तो सेकंड वेव पे ले ऐसी सारी वीजियूल देख्या कि के जड़े सी के शिम्शान कारड परे पैसी के चितामा नाल थास्पिटल बेड खतम हो गेसी के आक्सिजन दी कार्ड करके लोग मर रहे सी के तो सारी है घलना पुल गए तै वो पुलन करके ही लोग जड़े तुसी उन सारे अकबारान ज़ भी नहीं ला रहे कई अफवामा करके सो ओदे करके सहनू अग्य दे खत्रे बारे सारे एक्सपर्स आगा कर रहे हैं कि थर्ड वेव आंच कोई टाइम नहीं है मीने दो मीने ज थर्ड वेव आएगी जैसी आप दी परानियां जड़ियां गल्पीयां हैगी हो तो सिख्या नहीं ल करते रहे हैं अच्छा डॉक्र साब असी पिछे गाल बात कीती सी थे ओदेवेच भी तुसी जिकर कीता सिगा कि ए बिमारी तो राहत आई मिल सकती है जेकर असी सारे जने वैक्सिनेशन कर वा ली लेकिन आगपांज देखिए अमरीका वरगी कंट्री जिनने काफी वड़ी प्लस दीच पेट वेच आगे ने की कारण है दा? पर वैक्सिन दा इकी जुरूर फैदा है जड़ी मौत दी दार है जिने वैक्सिन लवाई भी है उन्हों जड़ी स्वियर बमारी ज्यादा मिकदार बमारी होंदा खतरा का ठुन दै इंफेक्शन रेट ओही रहन दै तो इस करके जह आपां वो स्थीती देखिए उत्ते रे होना वाईरस दे बाद रहे है पर उन्हीं मौत दी दार है जड़ी ओनी बाद रही है वो बैनिफिट हैगा वैक्सिनेशन दा पर वैक्सिनेशन नों अपने ए समझ के नहीं करना चाहीदा कि उदेनाल इंफेक्शन होगी नहीं या अग्गे नहीं बदूगी डैफिनेटली कि ओदेनाल खत्रा काट जांदा है मौत दा खत्रा काट जांदा है पर इंफेक्शन होंदा ते अग्गे होंदा खत्रा ओल्मोस्ट नहीं रन्दा खास्ता और ते जड़ी वैक्सिनेशन अपने इंडिया चलागी रही है तो एक कारण हैगा भी अम्रीका चे इंग्लेंड या अस्ट्रेलिया थोड़े इंफेक्शन रेट है जड़ी वाद रही है ठीक अच्छा डॉक्ट साब साथे एक मांदे विचना विचार आ जंदा है कि बहुत सारे जड़े होर टूरिस्ट प्लेस वी सी उत्थों दियां सरकारा ने वी क्योंकि आर्थिक तौर्दे उत्ते कमजूर हो रहे सी जिदा है माच्चल टूरिजम हो गया या हूर कई प्लेस हुजियां सी हिंदोस्तान दियां उन्हाने इजाज़े दे देती कि जिनना ने करोना वैक्सिनेशन लगवाया है वह अपना सेर्टिफिकेट दिखान ते वह इते कुम्बन आ सकते ने उस तो बा वह अजाद हो चुके ने जिते भी मर्जी कुम सकते ने का सिर्ण हिद गान आहर मथिदे करें हो यह को जिननना थे हैनला FRणी कि हैउगे है और टी पार्शुके। ऑ 한데 ऐम उस स्टाइब कि को दुख यह कि जिनना ने दो डोजी अज़ लगी न ना दी जड़ी मॉतरिटी वह Circa परसंट है जिनना दे एक डोज लगी विया थोड़ ज़्यादा खत्रेच पर जिनना दे कोई डोज नहीं लगी उनना दी मॉटालिटी जाद है सो सान्नु जड़ी वैक्सीन है ए हॉस्पिटलाइजेशन तो भी हस्पिताल दाखल हों तो जिमें आपा देखे है भी ऑक्सीजन दी का आठ हो जान दी है ओस तो ते मृत्यु दर्तों साधी प्रोटेक्शन जरूर कर दी है येस करके जिनना दे वैक्सीन लगी होई है ओवी जिनना दे नहीं लगी होई उनना नों ता कोविड एपरिप्रेट बिहेवियर है जिड़ा ओ लापरवाई नहीं वरतनी चाहिए दी उनननों जरूरी ओडॉप्ट करना चाहिए उन्हों अपने एक कैली आपर रैंस हैं दे तौर तरीके दा हिस्सा बना लाना चाहिए जी चाहिए अफ़र उन्हाए उसी गाल कीती के दे दो डोस लग चुकी है कि यह सुर्फ गरोणा दी करोणा वैक्षीन जड़ी है वो दो डोस बहुत लापS तो बाद सानु जड़ी डोज है उदी मात्रा वी अगे वदेगी दो वरी लगा चुके ने जड़े उना नों के तेन वरी चार वरी इस तरह मी हो सकता है हजे ना जी रिसर्च चाल रही है पहला ता सानु हिंदोस्तान जी ता पहला सानु कवरेज दी बहुत ज़रूरत है गी है जिमें आज जड़े स्टेस्टिक सीगे और चाली करोड एक डोज लग चुकी है जड़ी ऑल्मोस्ट पची परसंट है गी अबादी दास परसंटों का आकटबादी नो हजे दो डोजेज लग चुकी है जिए भी स्वाल उठ रहे है कि हुन जिनना ने फरवरीच लवाई सी जनर्री फरवरीच उनना दे हुन छेशे मिन ने होगे भी उनना नो बूस्टर डोज लगनी चाहिए या कि नहीं लगनी चाहिए तीजी डोज जो प्लस ते डेल्टा वाईरस आरे है एदेनल कंपनिया ने रिसर्च जरूर शुरू करती है कि जडियां वैक्सीन प्रेजन्ट है गियां ओ किनियां का असरदार है गियां इस ते जे नहीं है गियां ता पौदीच की मॉडिफिकेशन वैक्सीन की बदलावले आईए कि टार्गेट है जी पहला ठीचा है जड़ा वो सारी पौपुलेशन नू एक ते दो डोजिज देना है गा उस तो बाद असी सोचांगे के सार्णू बूस्टर डोज दा की एफेक्ट है उदो ता की रिसर्च जान दी है कि की सानू एक्सपर्ट कहन दे है के बूस्टर डोज किने मीने बाद लगनी चाही दी है केड़ी लगनी चाही दी है जिमें यह ते भी रिसर्च चाल रही है कि पहला कोवीशिड लगिया हूँ कोवैक्सिन दे सकने है या स्कूतनिक दे सकने है या फाइजर दी दे सकने है वो जे जे मिक्स एन मैच आपा कर सकने है कि नहीं कर स सब्सक्राइब करोना तो बाद जड़े पेशेंट सी वह बहुत वड़ी बिमारी दा उना ने सामना की ता और परमातमा दी किर्पा देनाल उना दी कीमती जान पाचवी गई पर उस तो बाद देखन देवे चाहा है कि करोना अपने पिछे बहुत को जहूर चाट गया शुरुआत में जड़े देखन चाहा है ब्लैक फंगस ना दी एक बिमारी उस तो बाद असी देख्या कि एस रफ एकर अंगडी फंगस नहीं है ब्लैक तो बाद वाइट होगी वाइट तो बाद येलो होगी आखिरकार एजड़ियां बिमारियां ने इना तो बचा किस तरह क अपने नॉर्मल लाइफ पर करोना करके इना थे थोड़ा इंसिडेंस वाद गया वो जड़े वदन दा कारण है वह भी रिसर्च टॉपिक है शोद दा टॉपिक हैगा कोई कहने दे जी ऑक्सीजन दे ना लो गया या ऑक्सीजन दे जड़े यसी हिमिडिफायर होते पानी चेसी हो गया तरी करन्य दे करके हो गया वजा दुक्त हो गया ते कंहिसे करवान्यमर और दे ना लो इंजरियार हो जैंडिया या जड़े कॉटन अंदर रसी टैस्ट किरवानने आप अदे ना लें गेंट्री स और यहाई तरह हो जानकी किसaws दे kरन्फ तरह से पूरी तरह या येलो फंगस वदे हैगे है पर डेफिनेटली क्रोना का आज इतिन्नों चारों फंगस दा इंसीदेंस हैगा वदे है ते साथ यह सरकारानू उन्हें चाहिद है कि जह अग्यतों असी जड़ी एदी दुआई है क्योंकि इनना दा ट्रीटमेंट पॉसिबल है अरली प्रॉपर ट्रीटमेंट हो सके अच्छा डॉक्ट साब असी देख रहे हैं कि इस वेले तक करोना दे देश देवेच बहुत ज्यादा केस नहीं आ रहे हैं इका दुका केस आ रहे ने जिस तरहां देनाल आपका देखे हैं कि पहली लैर तो बाद एकदम थोड़ी जी शांत सरकारा ने हुन स्कूल खोलन दा फैसला ले ले जिदा यूपी देवेचे स्कूल खोलनों इजाज़ती गई है चंडीगर देवेच वी गालबाद चल रही है कि स्कूल जड़े खोले जान हरे आना देवेच वी कि तो अनू लगदा है कि ए होजी स्थिती आ चुकी है जिते अपने दे रहे है वह पाग ग्राउंड लेवल ते मैंनों कोई फरक नजर नहीं आ रहे है नाई मैंनों लगदा है कि और वाले तिन्चार मिन्याच कोई फरक पैन वाला है वो दा कारण है जी असी जी दी मर्जी स्टेटमेंट सुन लिए ओ इंफ्रास्ट्र ते जोर दे र आस्पिटल दाएक आर रहे हैं आसी पर जैसी सिवल आस्पिटल विजट करिये ता कोई हल चाल है नहीं गयों थे के जी चाली बैडड़ेट आई सीउ बना रहे हैं या वेंटिलेटर आ रहे हैं या वार फोटिंग ते काम चाल रहे है जिवें एक्सपोर्ट्स ने किया है असी थर्ड वेव एक्सपेक्टेड है गी है वो सा अबनाल कोई कामकार नहीं चाल रहे है जड़ा जड़ा में इंपोर्टेंट है जी जिदा मैंनू फिकर है वो ए है मैं हरेक फोरंते भी कहनने है के वेंटिलेटर आप नहीं चलना असी कमरे बना दांगे अस्ताल बना दा इस स्पेस्फिक क्रोना दे जड़े केसिज है गया उन्ना नू मैनेज करन वास्ते सो मैंनों नहीं लाग दा कोई रिक्रूटमेंट ड्राइव एन्नी हो रही है या आसी पैसे खर्चंदी सोच रहे हैं पबलिक हेल्थ थे देखो प्राइवेट हॉस्पडल ता पहले है उन किता जी पैसे बाद दे लिते ओदा एक कोई तरीक है कि जे आसी पबलिक हेल्थ केर नू स्ट्रेंथन करांगे ता बोज प्राइवेट अस्प्राइवेट होना चाहीद है कि पाई पैसे खर्चने जाए तुसी वदिया सुविदामा लैनिया प्राइवेट चले जाओ अव लैवेट गरेत हैं जिननी देear तक फाइप्लिक हेल्थ केर नू स्टेंथन नहीं करनगे डॉक्टरज दे स्टाफ नर्सिश दे वॉर्डबॉटर जेँघ भाइवेट है जेट aisनी किन्वेट होहं के किनने बैट होगे तुसी देंगे ओ उससे टरा प्राइवेट सेक्टर लुए लुए जी तो सरकारानों चाहिद है कि आफ दे तौरते वो सरकारी अस्पिताला नो तकड़े करन तकड़े ताइं होनगे जैसी डॉक्टर्स दी या दूजे हेल्थ स्टाफ दी रिकूरूटमेंट करांगे लॉक्ताथ उसी गाल का रिकूरूटमेंट दी के नवी पर लेकिन उस तो बाद उना नू बजाए कोई होर बोनस नेंदे उना दी तनकाद वेज़ कटोटी की तीगी एस गाल नो तुसी किस तरा वेग लेग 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 पता है जी के इह सरकारां दा तोख है जी जी मतलब तुसी मैंनों यह समझ नहीं आन दी एने एकॉनमिस्ट बैठेया होते सेक्टरी फाइनांस है हो रहा है जदो ओ लागू कर दे उन्हों पता नहीं उन्दा के जी डॉक्टर दी पे कट हो किये दे ना फिर भी लागू कर दे आ हो दूझे पास है जदो डॉक्टर जाने है उनना को ले तरह जितन दी मीटिंग्स हो गिया चार मीटिंग्स होख भारा चार है ओक एंजा जी एक निकल निकल लायार सिद्धी सिद्धी गाले क्यों तुसी अन्ना नू बापस लो उनना थी पेवदाना ता किये कट आई जान या सो इक पास ही ऑसी वारियर्स क प्राइवेट दा फेर भी अपना इंट्रस्ट है पैसे दा इंट्रस्ट है सर्विसेज दा इंट्रस्ट है पर वो डॉक्टर जड़े सिरकारी अस्तालाच काम करते है असल वारियर आपा उनना नों कहने हैं उनना दी जे पेकट आएगी ता मेरा ख्याल मेरे कुले शब्द है इसकार करे जिन चूछिए, प्राइवेट फेर्ट चले जानता है उन्हों दुगनी पे मिल दी यह तो क्यों लेक्ट के जानगे जी यो जाटके जानगे तर ता साठी सरकारी अस्तालाच काम कारूब तो इसकार के बड़ी मंदपागी सिचुएशन होई पई आगी पता नह सोच दे सरकारां चलके में रही है रब सारी चल रहे है जी कोई तो जादा अबादी हिंदोस्तान लगदा कि इस वक्ताइब टक जनी वैक्सीनेशन होई है किना समाह हो गया इस वैक्सीनेशन नो शुरू होई वी आनवाला किना वॉर समाह लगेगा और की साथ मिकदार है कि एक वरी पूरे सारे हिनुस्थानानों असी यह डोज किनी दर तक लगवा सका बड़ा बड़ा स्वाल है जी यहे बहुत सेंस्टिव मसला है असी शुरू तो जदो जनर्वीज वैक्सिनेशन शुरू होई है उनों तो सरकारां दी डिफरेंट पॉसिबिल जडियां पॉलिसी सी गियां वो बड़ियां हैफ हैजर्ड जियां रही है सो मेरे साबनाल असी जदों दी वैक्सिन शुरू होई है उनों दी बड़ी मिस्मैनेजमेंट किती है असी ओड़ी अग्ये देख नी सके पॉपिखे चे भी सानू किन्नी वैक्सिन दी लोड़ पहूगी इस से करके मेरा गार मोदी साब ने अपने हेल्थ मुनिस्टर दा पत् जिननी सेंटर चों आंदी है उननी असी अग्ये दिनने है उदे एंजी ओज ने बहुत कम किता है जड़े फ्री केम्प लगा के लोकां दी है लोकां चे जाग रूकता पैदा करन वास्ते बहुत ज़्यादा कम किता है उथे भी किते ना किते थोड़ी जी पॉलिटिक साज जन्दी है जेडियां कुछ संस्तावानों जाला वैक्सीन दे देंदे है कुछ संसामनों काट दे देंदे है जी मैं बठिंडे होई है साथी डिस्टिक अड्मिस्ट्रेशन है उन्हें असी आफ दे कैम्प लगांदे सी जे चार साथे चार हजार कैम्प लगाए पर ओ जो कोई अफवा नहीं मननी चाहीदी कोई कुछ नहीं मनना चाहीदा जिनू मौका मिल दे है ओ वैक्सीन जुरूर लगवावे क्योंकि साथे कोड़े कोई एहे अपराला है जेड़ा साथा अग्गे जाके साथी मदद करेगा सानू करोना तो बचाएगा फैलन तो भी ते दो वद वैक्सीन प्रक्योर करन ते फ्री लगान सबनू ते ओलरी कैंपेंस ता चली रही है अफवामा नू निगेट करन वास्ते अफवामा नू खतम करन वास्ते पर ओदे जो मीडिया दा बहुत बड़ा रोल है जड़ा बहुत कंस्ट्रुक्टिव तो और ते प्ले कार रहे हैं सो अफवामा भी काट रही हैं लोग अग्गे बाद चाड़ के आ रहे हैं वैक्सीन लवान वास्ते पर जे आप पिछला हिस्ट्री देखी है के सात्म इन्द्याज किनी वैक्सीन लागी तो एदे मताबक अग्गे साधीया सरकारां जे वजिया तरीके ना वैक्सी पॉसिबल है गाजी नहीं ता काफी टाइम लाग जूगा जी वैक्सीनेशन वास्ते बिल्कुल ठीक गलत उसी कही हो और देवेचे जेड़ी साधी जनता ओदा सहयोग वी उनना ज्यादा जरूरी है क्योंकि है तक बहुत सारे लुकां दे दिमाग देवेचे परंप लेक् गुजडे ने कुछ परंप लेक्खा पारे ने कुछ आ तक लुकां दे मंदे वेचे वैम भी है कि देना लहूर बहुत सारी ब्मारियां हो सकते हैं एद बारे की कहना चाओ बिल्कुल ठीक है जी कले लोकां जी आम लोकां जी मेरी कई डॉक्टर्स ना भी गल होई है सो असी हज़े तक हिंदोस्तान जी देखो भी हेल्थ केर वर्कर्स दी पूरी इम्मुनाइजेशन नी कार सके किते ना किते साड़े दमाग सारे लोकां दे इंक्लूडिंग डॉक्टर्स किते ना किते शक हैगा वैक्सीन बारे मेरे साब नालता निकलना चाहिए जी अगे कैंपेंज नाल अवेर्नेस ड्राइव नाल कुछ हो पिछे देखनगे भी छे मिन्या जानने लोका नो वैक्सीन लागी जिना नो कुछ नी होया या वोस तरीके नाल अगे एक्सपीनियंस इस तो सिखनगे पर डेफिनेटली ए वैक्सीन हेजिटेंसी बहुत ज़्यादा हैगी है जिए गोड़ दा पर सिखनगे लोका नोया किए बिलकुल मनननू त्यार ही नी हैगे कि वैक्सीन असी लगवानी है जानदे जानदे मेरा आखरी सवाल तो अनुए होएगा कि जड़ी थर्ड वेव दी अपा सूच रहे हैं क्योंकि अलर्ट रहना बहुत ज्यादा जरूरी है कि अपा बमारी देनाल लड़न तो पहले जिकरसी उदा बचा कर लिए तो वर्टीकल हो और कोई नहीं हो सकती तो अ लागी है अलरड़ी जेड़े एक्स्पोजर हैगा काफी लोकां दा करोना नो हो चुक्के है जेड़ा पगए ये रब करनी हो वेक्सिनेशन होगी पर असे ये हजे भी अंगैली वारत रहे हैं वो देचे सिरकारां दा बहुत वड़ा रोल है जी वो देचे जे जे असे बहुत ज्यादा माड़ा असर पहनें चे लोकां दा वी उनने ही रोल है जिनना सरकारां दा लोल सरकारां दा रोल सिस्टमनो स्टेंथन करन ते वैक्सिन दी अवेलिबिलिटी थी देए लोकां दा रोल ए आए कर ओप लन ना कर सेकंड वेप ले की होया तुसी मतलब एना ख आखी ले रहे हैं, तो उनना तो किते ना किते सीख लेके, कर तोकाटे इंविज्ड बंदे नू, मास्क, हैंद हाईजीन, ते सोशल डिस्टेंसे, ते जे वैक्सिन दी अवेलिबिनिटी हैंगी है, सरकारां नू चहीद है वैक्सिन अवेलिबल करांग, ते लोकां नू सब्सक्राइब बिल्कुल ठीक गल गई तुसी डॉक्र साब और वाकई ए थर्ड वेव इस तो असी बच भी सकते हैं और जेकर असी इनना सारे प्रिकॉशन्स नो जो डॉक्र सामने सानु गलां दसी हैंने उनना दा खास दोर दोते ख्याल रखिए ता यह भी हो सकता है कि थर्ड वेव हिंदुस्तान दे वेचे आए ना लेकिन जे आए भी ते ओधी इंटेंसिटी इन्नी जादा नहीं होएगी कि उस तरीके दिना नुक पूल के अगे बाद रहे हैं जिस तरीके दिनाल बिना प्रिकॉशन दे इस आड़ेली आन वाले दिना दे विच बहुत खतरनाक हो सकता है तो मैं अपने दर्शका तो यह उमीद करांगा और यह बेंती वी करांगा अपने चैनल दे मादम दे रहीं कि तुसी एहोजी प्रि आज दे प्रोग्राम नो खत्म करन दी कमल प्री तौड़े तो चाहेगा इजाज़त तान बाद